हिंद फ्रेंड्स, आज डिस्कस करने वाला हूँ मैं excellence and model school entrance exam के लिए पार्ट जो है ना सेवन। इसमें हम डिस्कस करेंगे फिफ्टी वन से क्वेश्चंस जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके पेपर में पूछे जाते रहे हैं और ये पूरा टॉपिक कंप्लीट कर लेते हैं आप तो आपके एक से जो है ना दो नंबर आपके एंट्रेंस और मॉडल स्कूल एंट्रेंस एग्जाम में बन जाएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है। और बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे कि आपके पास सबसे पहले वीडियो पहुंच सके। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। Fifty one, one hundred thirty three minus का eighty nine plus twenty five into में फोर, इसका आंसर मतलब क्या होगा सॉल्यूशन। तो वन हंड्रेड थर्टी थ्री में से हम जब भी एट्टी नाइन माइनस करते हैं तो हमारा कुछ इस प्रकार से लिखना पड़ता है। थर्टीन में से नाइन जाए कितना बचेगा फोर, यहाँ ट्वेल्व में से एट जाए कितना बचेगा फोर, ये फोर्टी फोर बचेगा, ठीक है। ट्वेंटी फाइव का इंटू हम जब भी करते हैं फोर से तो हमारा हमेशा ही कितना आता है हंड्रेड, ठीक है। अब रूट के अंदर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं फोर्टी फोर प्लस का हंड्रेड, तो अब इसको ऐड कर लें तो कितना आएगा वन हंड्रेड फोर्टी फोर। अब इसको हम खोल सकते हैं, स्क्वायर रूट को खोल लेंगे तो ये कितने का स्क्वायर है ट्वेल्व का, तो आपका यहाँ पे कहीं ट्वेल्व आंसर दे रखा है, पहले में नहीं है, दूसरे में नहीं है, तीसरे में है ट्वेल्व, ट्वेल्व इसका आंसर सही है, सी ऑप्शन, ठीक है। और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लो इसको भी। नेक्स्ट नोट कर लो इसको जल्दी से। नेक्स्ट फिफ्टी टू, तो आपका यहाँ पे दे रखा है ट्वेल्व अपॉन में ये एटीन का स्क्वायर होता है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर, यहाँ पे भी one hundred forty four twelve का स्क्वायर होता है, ठीक है। ये प्लस का साइन है, किसका साइन है प्लस का, तो यहाँ पे ट्वेल्व के अपॉन में एट्टी एट, हम इनको ऐड करते हैं तो ऊपर आ, आ जाता है ट्वेंटी फोर और नीचे क्या आता है आपका एटीन, एल सी एम लेंगे ना इस वजह से, तो नीचे क्या आएगा आपका एटीन, ठीक है। इनका एल सी एम लिया एटीन आया, इसका जब इस पर डिवाइड दिया तो एक बार गया ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी, या फिर ऐसे देख लो सिंपल तरीके से तो और समझ आ जाएगा। ट्वेल्व अपॉन में एटीन, तो हमने यहाँ पे एल सी एम ले लिया, इसका इससे डिवाइड दिया तो हमारा एक बार गया ट्वेल्व इंटू में वन प्लस का ऐसे ही ट्वेल्व इंटू में वन, तो हमने जब इसको ऐड किया तो कितना आया ट्वेंटी फोर अपॉन में एटीन, एटीन सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो हमारा फोर अपॉन थ्री आंसर सही होगा। फोर अपॉन थ्री कहाँ दिया रखा है बी ऑप्शन में। ये हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और आंसर इसका आ गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को नोट कर लो आप जल्दी से, है ना। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। नेक्स्ट अब यहाँ हमें है ना फिफ्टी थ्री दे रखा है, फिफ्टी थ्री में यहाँ क्वेश्चन मार्क की जगह पे पूछा गया है कि क्या आएगा। तो हम इसका नॉर्मली वन हंड्रेड ट्वेंटी वन का है ना, इसको रूट खोल लेते हैं तो हमारा कुछ वन हंड्रेड वन करके ऐसे आएगा, वन पॉइंट वन, ठीक है। तो ये फोर फोर जीरो, इसका हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, फोर फोर जीरो इंटू में वन पॉइंट वन, तो इसका जब भी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो फोर एंड फोर यहाँ पे इंटू, फिर आपका जीरो, फिर फोर और फोर, इस तरह से आ जाएगा। फिर जीरो फोर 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 कितना हो जाएगा एट, और ये फोर, एक नंबर बाद पॉइंट लगा तो एक नंबर बाद पॉइंट लगा देंगे, ठीक है। तो इस तरह से फोर एट फोर हमारा आंसर सही होगा, ये ऑप्शन, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, नोट कर लो इसको भी, ठीक है, जल्दी से, और जल्दी जल्दी नोट करते जाइए। और ये एक्सीलेंस और मॉडल स्कूल एंट्रेंस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट फिफ्टी फोर, यहाँ पे इस तरह से लिखा हुआ है, तो वन हंड्रेड फिफ्टी और टू टू फाइव है ना, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है, तो इसको खोल लेते हैं, वन अपॉन टेन इस तरह से आएगा, ठीक है। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टेन जा वन हंड्रेड फिफ्टी, टेन वन जा टेन, वन अपॉन वन क्या आएगा, वन ही आएगा, तो आपका आंसर क्या होगा, वन, राइट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन, डी, आपका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा वन, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको दे रखा है फिफ्टी फाइव, नोट कर लो इसको। नेक्स्ट हमें यहाँ दे रखा है फिफ्टी फाइव, एटीन इंटू में सेवेंटी टू इंटू में वन हंड्रेड फाइव, ठीक है, अपॉन में फोर्टी एट इंटू में थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, तो इस तरह से दे रखा है। तो इसे हम क्रॉस करते हैं तो हमारा है ना, आ, चलो एट का टेबल पढ़ते हैं, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट नाइन जा सेवेंटी टू, ठीक है, सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है। और यहाँ पे वन हंड्रेड फाइव बन जा one hundred five, one hundred five three जा कितना आएगा आपका three hundred fifteen, three one जा थ्री, तो आपका बचा क्या है यहाँ पे, जो भी बचा वो आपका क्या बन जाएगा आंसर। पर यहाँ पे जो है ना आंसर मैच नहीं कर रहा है, गलत आ रहा है अपना आंसर, तो इसको सही से करते हैं, ठीक है, दोबारा से ट्राई करते हैं, दोबारा से लिख लेते हैं, एटीन इंटू में सेवेंटी टू इंटू में वन हंड्रेड फाइव, ठीक है, फोर्टी एट इंटू में थ्री हंड्रेड फिफ्टीन। अब यहाँ पे या तो ट्वेंटी फोर का भी टेबल पढ़ सकते हैं या फिर ऐसे भी, ठीक है, कर लेते हैं अपन। यहाँ पे एट नाइन जा कितना होता है, सेवेंटी टू होता है। एट सिक्स जा फिफ्टी, एट सिक्स जा है ना फोर्टी एट होता है। तो यहाँ पे सिक्स थ्री जा कितना होता है, ये भी एट्टीन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे थ्री वन जा थ्री और थ्री फाइव जा कितना होता है फिफ्टीन, जीरो आएगा फिर फाइव आएगा, तो वन हंड्रेड फाइव बन जा वन हंड्रेड फाइव। यहाँ बचा कितना आपका नाइन, तो आपका जो नाइन होगा वो आंसर सही होगा, ठीक है। नाइन आपका आंसर सही होने वाला है यहाँ पे, और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। कैलकुलेशन करनी है नॉर्मली आप कैलकुलेशन कर सकती हैं, ठीक है। और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। और सॉरी इसके जो रूट में पूछा गया है तो रूट में क्या आएगा, तो नाइन का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है एट्टी वन, तो इसके रूट में क्या आएगा एट्टी वन, जो आपका ये ऑप्शन है, नाइन नहीं आएगा, ठीक है। रूट में पूछा गया ना, इसके ऊपर जब हम रूट लगाएंगे तो कितना हो जाएगा एट्टी वन नॉर्मली, ठीक है। तो नेक्स्ट, अब यहाँ पे हमें बेसिकली क्वेश्चन दिए रखे हैं, इनको पढ़ के बता देता हूँ, इनके क्वेश्चंस के सोल्यूशन आपको निकाल लेने हैं। स्क्वायर बेस्ड क्वेश्चन है। Working methods of the following questions show on your answer book. What is the smallest number that must be subtracted from two three six one in order to get a perfect square. Two three six one जो है ना किसका परफेक्ट स्क्वायर हो सकता है, कितना नंबर इसमें से माइनस किया जाए कि ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाए। तो इसमें से हम फिफ्टी सेवन माइनस कर देंगे तब ये परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे fifty seven, what is the smallest number that be that must be subtracted from one nine four four nine one. तो इसमें से हम कितना सब्ट्रैक्ट कर दें कि हमारा ये एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसमें जो है आपका, आप इसमें से क्या माइनस करें तो परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, इसको करना है आपको, ठीक है। Fifty eight, what is the smallest number that must be subtracted from five nine and three three. तो इसमें से हम कितना माइनस कर दें कि एक हमारा ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसका भी अपनों आपको आंसर फाइंड करना है, ठीक है। तो इसमें से क्या माइनस कर दें कि आपका ये परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है। तो इसमें से जब भी हम किसको माइनस कर देंगे, टेन को घटा देंगे तो हमारा ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। इसमें टेन को माइनस करने पे परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। ऐसे ही फिफ्टी सेवन में जब हम फिफ्टी सेवन बता ही दिया मैंने आपको। और फिफ्टी एट जो है ना, what is the smallest number must be subtracted from five nine. तो इसमें फाइव नाइन में से अगर हम चार को घटा देते हैं, कितने को, फोर को, तो ये एक आपका परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। नेक्स्ट, Fifty nine, what is the smallest number that must be added to three zero six four five two to get a perfect square. इसमें हम कितना ऐड कर दें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसमें जब भी हम है ना कितना ऐड कर देंगे फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर, तो ये एक हमारा परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। Sixty, what is the smallest number that must be added to a perfect square. इसमें हम कितना नंबर छोटे छोटा नंबर ऐड कर दें कि एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसमें जो हम ना ट्वेंटी फाइव ऐड कर दें तो हमारा ये परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको दे रखा है यहाँ पे sixty one, what is the largest number of two digit which is a perfect square. Largest two digit का परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है, तो ये है एट्टी वन, ठीक है। टू डिजिट का यही है आपका एट्टी वन, ठीक है, ये आंसर सही होगा। Next sixty two, find the least number of six digit which is a perfect square. Six digit का सबसे छोटा नंबर ढूंढो कि वो एक परफेक्ट स्क्वायर हो। तो ये जो है आपका क्या होगा, one zero zero four eight nine, ये आपका लीस्ट नंबर है सिक्स डिजिट का, जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर है, ठीक है। सिक्सटी थ्री वाला ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। A gardeners arrange three six four zero plants in such a way that each row contains as many plants as there are rows. In doing so, plants is remain, uh, remains in the end. Find out the number of plant in each the row. तो हमने कितने प्लांट्स है ना रो में लगाए हैं कि इतने में से हमारा फोर्टीन जो है ना बच गया है। तो थर्टी सिक्स का में से है ना थर्टी सिक्स फोर्टी में से हम माइनस को फोर्टी कर देते हैं तो ये हमारा थर्टी सिक्स हंड्रेड बचेगा। तो ये किसका स्क्वायर है, वो हमें सिंपली पता ही है कि ये सिक्सटी का स्क्वायर है। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा हमारा, सिक्सटी, ठीक है, बनेगा या नहीं बनेगा आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। Next sixty four, a teacher arrange his students in such as way that each rows contains as many students as there are row. In each the rows there are 80 student and 20 student remains in and the was the total numbers of student. यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट का है ना बताना है हमें। तो यहाँ पे जो आपका एट्टी का आपको स्क्वायर कर लेना, उसमें ट्वेंटी जो आपके बच जाते हैं तो एट्टी का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटी फोर हंड्रेड आएगा, ट्वेंटी बचते हैं तो इसका प्लस कर देंगे, तो इस तरह से हमारा सिक्सटी फोर ट्वेंटी ये आंसर सही होगा, ठीक है। तो इसको क्वेश्चन को करके प्रैक्टिस कर लेनी है, ठीक है। Next Fifty five वो sorry sixty five, by which smallest numbers must one five one two be multiply so that which product is a perfect square. इसका हम मल्टीप्लाई किससे करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो इसका जब भी हम मल्टीप्लाई किससे करते हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन सकता है, ठीक है। तो वो संख्या है आपका फोर्टी टू, जिससे हम मल्टीप्लाई करने पे इसको परफेक्ट स्क्वायर बना सकता हूँ, ठीक है। Next sixty six, by what is the smallest numbers must seven hundred twenty be divided shows that the contents is a perfect square, ठीक है। तो इसका परफेक्ट स्क्वायर क्या होगा ये आपको बताना है। तो हम किस संख्या से इसको है ना डिवाइडेड करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बच जाए ये कंटेंट का इसका। तो इससे हम फाइव को डिवाइड, फाइव का डिवाइड इसमें देंगे तो जो भी हमारा कंटेंट बचेगा वो हमारा परफेक्ट स्क्वायर होगा। फाइव बन जा फाइव, ये टू बचा, यहाँ पे भी टू आ जाएगा, ठीक है। और फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो यहाँ पे कितना बचेगा टू और जीरो आ जाएगा। फिर फाइव फोर जा कितना होगा ट्वेंटी, तो ये वन हंड्रेड फोर्टी फोर आपका परफेक्ट स्क्वायर है कि नहीं है ट्वेल्व का। तो इस तरह से हम फाइव का डिवाइड करेंगे तो हमारा कंटेंट अच्छा है, एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। नोट कर लो इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next sixty seven, what is the least number which is divisible by the five seven nine and twelve and is a perfect square. इनमें से आपका परफेक्ट स्क्वायर क्या है कि इन लीस्ट नंबर्स का हम डिवाइजेबल करें, ठीक है। तो इसका जो आंसर आपका बनने वाला है वो आपका four four one double zero बनने वाला है, ठीक है। Four four double four one double zero ये आपका सही आंसर बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको सिक्सटी एट दे रखा है। A man went on a journey for a few days. On returning he hand that on each day spend as many fifty paise coins as man day many days he was journey. He if he spend nine hundred twenty four and point fifty in all, how many days in spend in journey. वो हर मतलब अपनी यात्रा करने जाता है, घूमने जाता है, तो वहाँ पे पचास पैसे हर रोज़ खर्च करता है। तो इस तरह से उसने जो है ना, अगर उसके पास उसने इतने नौ सौ चौबीस दशमलव पचास पैसे खर्च किए हैं तो उसने कितना है ना दिन जर्नी की है, तो ये बताना है आपको। तो उसकी जो जर्नी है उसने की है फोर्टी थ्री डेज़। कितने दिन जर्नी की है? फोर्टी थ्री डेज़, ठीक है। ये आपका सही आंसर होगा।
तो क्वेश्चंस को नोट करते जाइए और जो भी आपके सिक्सटी वन से क्वेश्चंस थे उनके आंसर आप, सॉरी फिफ्टी सिक्स जो भी क्वेश्चन थे उनके आंसर आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि किसका क्या आंसर निकाला है आपने, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इस तरह से हमारा जो मैथ है वो कंप्लीट हो चुका है। यदि आपको इस समय कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता सकती हैं। जो भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं उनके आंसर भी आपको बताने हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। जय हिंद फ्रेंड, जय हिंद स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगले टॉपिक जो हमारा है क्यूब एंड क्यूब रूट है, तो उसको भी अच्छे से आप क्यूब याद करके आएंगे तो वो भी समझ आएगा अच्छे से, ठीक है। अभी के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद स्टूडेंट्स, जय हिंद friends, thank you for watching.